Hello students, welcome to the online classes provided by MDN Public School of Kalayat. मैं Manisha Dhiman आप लोगों को सेवेंथ क्लास के लिए इंग्लिश लिटरेचर पढ़ा रही हूँ और आप लोगों को पता ही है कि हमारी जो दो बुक्स हैं एन एलियन हैंड, उसका मैं एक चैप्टर कंप्लीट कर चुकी हूँ जिसकी वीडियोस आप लोगों को इसी चैनल पर मिलेंगी। हम अब कर रहे हैं Honeycomb, जो हमारा, जो हमारी सेकेंड बुक है उसका हम फर्स्ट चैप्टर पढ़ रहे थे, थ्री क्वेश्चंस। जो ये थ्री क्वेश्चंस वाला चैप्टर है ये हमारा ऑलमोस्ट कंप्लीट होने ही वाला है। हमारा सिर्फ इसका वन पेज रहता है बच्चों, जिसको हम आज कंप्लीट कर देंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोगों जो बच्चे नोटबुक प्रिपेयर कर रहे हैं, जैसे ही हमारे चैप्टर ख़त्म होगा हम इसे आगे इसके short question, very short question, word meaning, ये सारी चीज़ें करेंगे, जिनको आप लोग क्या कर सकते हो, आ, मेरे साथ अपनी फेयर नोटबुक में जो है उसको अच्छे से मेंटेन करोगे। बट फिर आपको ये भी पता होना चाहिए कि आप लोग फेयर नोटबुक कैसे बनाओगे। तो बच्चा मैं एक चैप्टर करवा चुकी हूँ, उसके लिए भी मैं इंस्ट्रक्शन दे चुकी हूँ पहले ही, तो और मैं आप लोग को दोबारा बता रही हूँ कि ये जो यूट्यूब चैनल है, इस यूट्यूब चैनल पे मैंने अलग से ही आप लोगों के लिए एक वीडियो डाली हुई है, जो स्पेशल आपकी इंस्ट्रक्शन है कि आप लोगों ने जो इंग्लिश नोटबुक है वो कैसे प्रिपेयर करनी है, ठीक है। तो आप उसको देखें, उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखें और ध्यान से देखें कि उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैंने जो जो पॉइंट्स लिखे हुए हैं ये आप अपनी फेयर नोटबुक्स में ज़रूर लिखें। सेकंड थिंग इज़ दैट कि अगर किसी बच्चे ने इन चैप्टर्स की लास्ट वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैं अपनी हर वीडियो में लास्ट लेक्चर का जो लिंक है वीडियो का वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालती हूँ, आप वहाँ से जाकर उस लास्ट वीडियो को क्या है अच्छे से देख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों को कुछ समझ नहीं आ रहा है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप क्या करेंगे, आ, सबसे पहले कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मेरे से वो चीज़ पूछ सकते हैं। ओके बच्चों, तो जैसा हमने देखा कि वो जो हमारा चैप्टर चल रहा था हम ये सारा ही पढ़ चुके हैं, ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुके हैं, और हमारा लास्ट पेज रहता है बच्चों, लास्ट पेज ये भी हम पढ़ चुके थे सारा का सारा, ठीक है। यहाँ पे हम आ चुके थे, यहाँ हमारे हमने कल ख़त्म किया था। स्टोरी क्या थी इसकी, एक बार एक बार हम थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं इसको अच्छे से। एक किंग को तीन क्वेश्चन जानने होते हैं, तीनों क्वेश्चन के लिए वो कहाँ जाता है, जंगल में हर्मिट के पास। हर्मिट उसको क्वेश्चन का आंसर उसी टाइम नहीं दे देता और इसी कारण से क्या होता है, उसको हर्मिट के पास रुकना पड़ता है डिगिंग करने के लिए, यानी खुदवाई करने के लिए, ठीक है। तो अब वो जैसे खुदवाई कर रहा था तो सनसेट भी हो गया, सूरज जो था वो डूब चुका, उसको वहीं रहना पड़ा। सडनली क्या देखता है, सामने से कोई ज़ख्मी हालत में भागता हुआ आ रहा है। तो फिर किंग क्या करता है, उसको ड्रेसअप करता है, उनके साथ ही रुक जाता है रात को। नेक्स्ट डे जब वो आदमी जो बहुत घायल हो चुका है वो उठ के किंग को सॉरी बोलता है कि मैं जो था आपको मारने के लिए वहाँ छुपा हुआ था जहाँ पर आपने अपने घोड़े वगैरह सब छोड़े थे, बट फिर क्या होता है कि आपके जो बॉडीगार्ड्स होते हैं उन्होंने मुझे देख लिया और मुझे पकड़ के मारने की कोशिश की, मैं मरता मरता बचा हूँ। और वो भी कैसे, जब किंग ने उसको ड्रेसअप किया, वो लिटाया, तब जाकर वो बचा है। अब किंग नेक्स्ट डे हो चुका है तो किंग क्या करता है, किंग आता है और आकर हर्मिट से पूछता है कि प्लीज़ मुझे मेरे क्वेश्चंस के आंसर जो है वो दे दीजिए। तो फिर अब हर्मिट क्या बोलता है, देखो, you have already been answered, कि तुम ऑलरेडी पहले से ही आंसर तुम्हें मिल चुके हैं, यानी उत्तर मिल चुके हैं। सेड दी हर्मिट, हर्मिट ने बोला, जो हर्मिट क्या है, स्टिल बेंडिंग, बेंडिंग यानी झुका हुआ, डाउन नीचे। उस हर्मिट ने बोला जो अभी भी नीचे झुका हुआ है, टू दी ग्राउंड मिट्टी पर, एंड लुकिंग अप और ऊपर देख रहा है, एट the king, king को, as he stood before him, जो क्या है बिल्कुल स्टूड खड़ा है कहाँ पर, बिफोर हिम बिल्कुल हर्मिट के सामने ही, सिर ऊपर करके देख रहा है कि, अ, हर्मिट उसको। How have I been answered, what do you mean, king कहता है कि हाउ मैं मुझे आंसर कैसे मिल गए, what do you mean कि तुम्हारा मतलब क्या है कहने का। Do you not see, replied the hermit. Hermit जो साधु होता है वो रिप्लाई करता है, do you not सी कि do you क्या तुमने नॉट सी नहीं देखा। तो if you had not pitied my weakness, pitied means होता है दया दिखाना, पीटी बोलते हैं जिसे। If you had, अब हर्मिट बोलता है कि अगर you had कल अगर तुमने, अ, यस्टरडे जो मेरी वीकनेस थी जब मैं डिगिंग कर रहा था, अगर तुमने उस पर दया ना दिखाई होती, एंड हैड not डग और तुम खुदाई डग खोदते नहीं, these beads, beads यानी क्यारियाँ, फॉर मी मेरे लिए, you would have gone away तो तुम क्या करते, गोन अवे तुम चले जाते। Then that man और उस टाइम that man ये जो आदमी है, would have attacked you, attacked you वो क्या करता तुम्हारे ऊपर अटैक कर देता। And you would have wished और तुमने बदले में क्या किया, you would have wished you had stay with me, इसके बदले तुमने विश्ड इच्छा की कि तुम स्टे, स्टे यानी रुकोगे रहोगे, विद मी मेरे साथ रहोगे, कहाँ पर, यहीं पर। So the most important time, तो इसलिए सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट टाइम क्या था, वाज when जब, You were digging the beets, जब तुम क्या कर रहे थे, तुम डिगिंग खुदाई कर रहे थे, किसकी, बीट्स की, क्यारियाँ की। And I was the most important man, और आई मैं जो क्या था, मोस्ट इम्पोर्टेंट मैन था तुम्हारे लिए, जो सेकंड क्वेश्चन का आंसर था। And to do me good, और मेरे साथ मी गुड, मेरे साथ गुड किया, was your most important business, वो तुम्हारा मोस्ट बहुत ज़्यादा क्या था, इम्पोर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण बिजनेस यानी कार्य, वो ही तुम्हारा महत्वपूर्ण कार्य था। आफ्टरवर्ड, आफ्टरवर्ड मीन्स इसके बाद, when the man run to us, जब वो मैन था रन टू अस हमारी तरफ भागता हुआ आया, यानी भागता हुआ आया। द मोस्ट इम्पोर्टेंट टाइम, उस समय जो सबसे महत्वपूर्ण समय था, वाज when, उस समय यानी तब, you were caring for him, caring यानी देखभाल करना, जब तुम उसकी क्या कर रहे थे, केयरिंग कर रहे थे। Because if you had not dressed, because क्योंकि इफ अगर तुम not dressed मलम पट्टी नहीं करते, his wound उसकी जख्म की, ही वुड हैव डाइड वह मर जाता, विदाउट बिना, हैविंग मेड पीस बिना शांति बनाए, विद you तुम्हारे साथ। So he was the most important man, तो इसीलिए वह सबसे इम्पोर्टेंट आदमी था। And what you did for him, वह और what you क्या क्या जो तुमने फॉर हिम उसके लिए किया, was your most important business, वो तुम्हारा मोस्ट इम्पोर्टेंट यानी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण काम था। रिमेंबर then, इसे याद रखना, रिमेंबर यानी याद रखना। There is only one time, यहाँ पर सिर्फ एक ही समय है, that is important, that time is now. वह कौन सा इम्पोर्टेंट टाइम है, नाउ, यानी अब जो समय चल रहा है वो सबसे महत्वपूर्ण समय है। It is the most important time, यह टाइम सबसे महत्वपूर्ण है। Because it is the only time, क्योंकि यह वह टाइम है, we have any power to act, जब we have हमारे पास क्या है, कोई पावर है एक्ट कार्य करने की। The most necessary person, necessary यानी ज़रूरी, सबसे ज़रूरी जो आदमी है, is the person you are, वह कौन है, वह व्यक्ति यानी वो person you are with at a particular moment, जिसके साथ तुम एक पर्टिकुलर मोमेंट यानी उस क्षण में, उस समय में साथ हो, वो सबसे ज़रूरी आदमी है। और नो वन नोज, और कोई नहीं, नो वन नोज कोई नहीं जानता, what will happen, what will क्या होगा, हैपन क्या घटित होगा, इन दी फ्यूचर भविष्य में। And Whether we will meet anyone else और वेदर पता नहीं कब कहाँ हम we will हम मिल जाएँ मीट मिल जाएँ किसी से भी एनीवन एल्स किसी भी दूसरे से। दी मोस्ट इम्पोर्टेंट सबसे महत्वपूर्ण बिजनेस जो काम है इज़ टू डू दैट वो क्या काम है? वो काम है पर्सन गुड के व्यक्ति के साथ अच्छा करें। Because we were sent into this world क्योंकि हमें सेंट भेजा गया है इन दिस वर्ल्ड इस संसार में फॉर दैट पर्पस अलोन किसके लिए? सिर्फ केवल इस पर्पस को पूरा करने के लिए। आप लोगों का ये जो चैप्टर था ये यहीं पर ख़त्म होता है बच्चों। चैप्टर का जो राइटर था वो है हमारा लियो टोल्स्टो। लियो टोल्स्टो ने तुम्हारी ये स्टोरी लिखी है थ्री क्वेश्चंस। तो बच्चे आप समझ गए होंगे मोस्ट इम्पोर्टेंट टाइम क्या है, वो टाइम जो भी चल रहा है। मोस्ट इम्पोर्टेंट पर्सन कौन है, वो पर्सन जो आपके साथ उस समय में है। और मोस्ट इम्पोर्टेंट जो बिजनेस है वो क्या है, वो पर्टिकुलर टाइम और वो पर्टिकुलर पर्सन, उन दोनों के मिलने के बाद आप जो मोस्ट इम्पोर्टेंट काम करते हो, जो कोई भी एक्ट करते हो, वो आपका बहुत इम्पोर्टेंट काम है। तो बच्चों ये तीनों क्वेश्चन के आंसर जैसे किंग को मिल गए, आप हम लोग भी क्या करेंगे, कल से हम लोग भी इस चैप्टर के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो करेंगे, ठीक है। वर्ड मीनिंग करेंगे पहले, कल पहले मैं आप लोगों को कल वर्ड मीनिंग करवाऊंगी, फिर क्वेश्चन आंसर्स करेंगे हम लोग, ठीक है बच्चा। तो ये सब आप लोग क्या है अच्छे से देख के रखेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो अगर लास्ट वाली वीडियो किसी बच्चे ने नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से जाके पिछली सारी वीडियो देखें अच्छे से ही, अपना होमवर्क टाइम पे कंप्लीट करें। Okay, thank you students.